Hello guys, welcome you all. My name is Lamiya Naseem और चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो लेक्चर को। Engineering Mathematics हमारी चल रही है जहां पर हम लोग चैप्टर नंबर टू को डिस्कस कर रहे हैं, कैलकुलस। कैलकुलस के दो पार्ट हैं, एक सिंपल कैलकुलस हम लोग पढ़ चुके हैं जहां पर लास्ट वीडियो में मैंने आपसे मल्टीपल इंटीग्रेशन और उसके GATE प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को डिस्कस करा था। आज के इस वीडियो लेक्चर में कैलकुलस का पार्ट बी स्टार्ट होगा, that is vector calculus. Vector calculus में स्टूडेंट को काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है, यहाँ पर कंसेप्ट क्लियर नहीं होते हैं, तो अगर आप अपने कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हो तो थोड़ा सा अटेंटिव वे में इस वीडियोस को देखिएगा और आने वाली जो चार पांच वीडियोस आपको मिलेंगी वो पूरी की पूरी Vector Calculus में होंगी, तो ये सारी के सारी वीडियोस को आपको ध्यान से देखना है, सारे क्वेश्चन को मेरे साथ प्रैक्टिस करना है और जो क्वेश्चन आपके बच जाते हैं GATE प्रीवियस ईयर के उसको आपको अपने एंड से सॉल्व करने हैं और इसमें अपनी कमांड अच्छी करनी है क्योंकि Vector Calculus से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे GATE में। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं Vector Calculus को। Vector Calculus को भी दो पार्ट में डिवाइड करा गया है। पहला पार्ट आपका कहलाता है वेक्टर डिफरेंशियल और दूसरा पार्ट आपका कहलाता है वेक्टर इंटीग्रल। ओके, तो यहाँ पर लिख देते हैं, यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट पार्ट होगा वो होगा vector differential. Okay, vector differential, और जो सेकंड पार्ट होगा उसमें हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे वेक्टर इंटीग्रल। दोनों में मैं बता देती हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ताकि आपको आने वाली चार पांच वीडियोस का पूरा अंदाजा हो जाए क्या-क्या चीज़ें आप पढ़ोगे। वेक्टर डिफरेंशियल से हम लोग स्टार्ट करेंगे Vector Calculus को, जहां पर ग्रेडियंट के बारे में जानेंगे, curl के बारे में जानेंगे, divergence, और इसमें भी कई सारे टॉपिक हैं like directional derivative, position vector, ये सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। बेसिकली जो भी पार्ट आपका डिफ्रेंसिएशन से रिलेटेड है वो सारा का सारा वेक्टर डिफरेंशियल में कवर हो जाएगा। फिर उसके बाद वेक्टर इंटीग्रल को स्टार्ट करेंगे GATE प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करने के बाद। वेक्टर इंटीग्रल में हम लोग डिस्कस करेंगे वेक्टर्स का इंटीग्रेशन, उसके बाद इसमें कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम्स है like Green's theorem, Stokes theorem, Gauss divergence theorem, ये सारे थ्योरम्स हम लोग वेक्टर इंटीग्रल में कवर करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट पार्ट मैं स्टार्ट कर रही हूँ वेक्टर डिफरेंशियल को। तो यहाँ पर वेक्टर डिफरेंशियल को अगर आपको समझना है तो आपको ट्वेल्थ क्लास में जो आपने थोड़ी बहुत वेक्टर पढ़ रखी है उसका थोड़ा सा यूज होगा। तो मैं आपको रिकॉल करा देती हूँ कि ट्वेल्थ में आपने क्या-क्या चीजें पढ़ी थी। सबसे पहले आपने पढ़ा था कि वेक्टर में क्या होता है, वेक्टर में आपका मैग्नीट्यूड भी होता है। ओके, वेक्टर में आपका मैग्नीट्यूड भी होता है और वेक्टर में क्या होता है, डायरेक्शन भी होता है। ओके, वेक्टर में क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जिसमें magnitude as well as direction दोनों होते हैं। और एक चीज ये भी याद रखिएगा, वेक्टर में मैग्नीट्यूड और जो डायरेक्शन है वो दोनों मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में रखे हुए होते हैं। कैसे, अगर मैं यहाँ पर एक सिंपल सा एक वेक्टर लेट कर लूं, let a vector v is equal to A x I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. अगर मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा आपको ऑब्जर्व कराने की कोशिश करूं तो ये आई कैप है, ये जे कैप है और ये आपका के कैप है, और ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये आपके डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Okay, I cap J cap K cap क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये जो ए एक्स है, ए वाई है, ए जेड है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आई जे के के डायरेक्शन में आने वाला मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पर ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये आप देख सकते हो मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर magnitude as well as direction किस फॉर्म में रखे हुए हैं, मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में रखे हुए हैं। यहाँ पर भी A Y into J multiplication का फॉर्म है, यहाँ पर भी ए जेड इंटू के मल्टीप्लीकेशन का फॉर्म है। अब ये आई जे के कौन सी डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, आई जे के आपका रिप्रेजेंट करते हैं एक्स वाई और जेड डायरेक्शन को। यहाँ पर अब हम लोग कुछ एक्सिस को कंसिडर कर लेते हैं। सपोज कर लीजिए this is your X axis, this is your Y axis and this is your Z axis. तो ये जो आई कैप है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, आई कैप रिप्रेजेंट कर रहा है एक्स डायरेक्शन को। ओके, आई कैप रिप्रेजेंट कर रहा है एक्स डायरेक्शन को, जे कैप आपका रिप्रेजेंट कर रहा है वाई डायरेक्शन को, इसी के साथ साथ के कैप आपका रिप्रेजेंट कर रहा है जेड डायरेक्शन को। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर आप मॉडुलस फाइंड आउट करते हो आई कैप का, जे कैप का या के कैप का, ओके, तो इनका मॉडुलस क्या होता है, हमेशा इक्वल टू जीरो होता है। तो ये छोटी सी बात है, आप मेंशन कर लेना। इससे आपको एक चीज ये तो समझ आ गई कि अगर हम लोग वेक्टर कंसिडर करते हैं और वेक्टर को पढ़ते हैं तो वेक्टर आपका एक थ्री डी कॉन्सेप्ट है। ओके, वेक्टर आपका क्या है, एक थ्री डी कॉन्सेप्ट है। क्यों थ्री डी कॉन्सेप्ट है? क्योंकि इसमें एक्स डायरेक्शन भी है, इसमें वाई डायरेक्शन भी है, इसमें जेड डायरेक्शन भी है। तो एक्स डायरेक्शन में भी मैग्नीट्यूड है, वाई डायरेक्शन में भी मैग्नीट्यूड है, जेड डायरेक्शन में भी मैग्नीट्यूड है। जब हम लोग थ्री डी एक्सेस की बात करते हैं, इसका मतलब क्या है, हम लोग थ्री डी कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं। तो वेक्टर हमारा क्या है, एक थ्री डी कॉन्सेप्ट है जहां पर एक्स भी आएगा, वाई भी आएगा और जेड भी आने वाला है। ओके, तो अगर यहाँ पर एक्स भी आ रहा है, वाई भी आ रहा है, जेड भी आ रहा है, तो यहाँ पर एक चीज पे जरा ध्यान दीजिएगा, मैं आपको समझाती हूँ। यहाँ पर सपोज कर लीजिए, सपोज कर लीजिए आपके पास कोई एक वेक्टर है v is equal to, suppose कर लीजिए यहाँ पर दिया हुआ है x I cap plus x y square j cap, okay, j cap plus z x k cap. आपको सपोज कर लीजिए कुछ इस तरीके से एक वेक्टर दिया हुआ है। तो अगर आपको इस वेक्टर का डिफ्रेंसिएशन करना पड़ जाए तो आप कौन सा डिफ्रेंसिएशन करोगे? अगर आपको इस वेक्टर का डिफ्रेंसिएशन करना पड़ जाएगा तो यहाँ पर अब रोल प्ले होगा पार्शियल डिफ्रेंसिएशन का, क्योंकि अगर सिंगल वेरिएबल होता तब तो हम लोग यहाँ पर क्या करते, एग्जैक्ट डिफ्रेंसिएशन कर देते, डी बाई डी एक्स निकाल लेते, डी बाई डी वाई निकाल लेते। बट अगर मोर देन वन वेरिएबल है, लाइक एक्स है, वाई है, जेड है, तो उस पर्टिकुलर केस में हम लोग कौन सा डिफ्रेंसिएशन करते हैं, उस पर्टिकुलर केस में हम लोग पार्शियल डिफ्रेंसिएशन को परफॉर्म करते हैं, जहां पर हम लोग एक अगर एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं तो उस पर्टिकुलर केस में वाई और जेड हमारा क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो इसके बारे में आपको पता होगा, ये थ्री डी कॉन्सेप्ट होने की वजह से यहाँ पर हम लोग पार्शियल डिफ्रेंसिएशन को परफॉर्म करेंगे।
और ट्वेल्थ क्लास में हम लोग कुछ चीज़ें पढ़ते थे, उसको मैं यहाँ पर मेंशन करा देती हूँ। सपोज कर लीजिए आपको एक वेक्टर दिया हुआ है ए, जिसकी वैल्यू है A one I cap plus A two J cap plus A three K cap. Okay, suppose कर लीजिए आपको यहाँ पर इस तरीके से एक वेक्टर ए दिया हुआ है। सपोज कर लीजिए एक वेक्टर बी दिया हुआ है, B one, okay, B one I cap, यहाँ पर लिख लेते हैं B one I cap plus B two J cap plus B three K cap. Okay, suppose कर लीजिए आपको ये दो वेक्टर दिए हैं, तो वेक्टर को अगर आपको दोनों वेक्टर को ऐड कराना है या सब्ट्रैक्ट कराना है तो हमेशा क्या होता है, आई के साथ आई का एडिशन होगा, जे के साथ जे का एडिशन होगा और के के साथ के का एडिशन होगा। तो जब आप यहाँ पर एडिशन या सब्सट्रैक्शन परफॉर्म करोगे तो ये हो जाएगा A one plus minus B one I cap, okay, plus करिए, ये हो जाएगा A two plus minus B two J cap, okay, ये हो गया। इसी तरीके से ए थ्री और बी थ्री आपस में ऐड होंगे या सब्ट्रैक्ट होंगे तो ये हो जाएगा A three plus minus B three K cap. Okay, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि दो वेक्टर्स को किस तरीके से ऐड करते हैं या दो वेक्टर्स को किस तरीके से सब्ट्रैक्ट करते हैं। इसी तरीके से मल्टीप्लिकेशन में भी देखिएगा जरा, अगर यही दो वेक्टर हैं ए बी, उनका अगर आप डॉट प्रोडक्ट कराते हो तो डॉट प्रोडक्ट आपको मिलेगा mod A mod B cos theta. Okay, mod A mod B cos theta, और ये जो थीटा है ये दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल होगा। अगर आप यहाँ पर मॉड ए को फाइंड आउट करना चाहते हो तो मॉड ए आप कैसे निकाल सकते हो, मॉड ए आप निकाल सकते हो। मॉड का मतलब क्या है, सिर्फ और सिर्फ आप मैग्नीट्यूड को कंसिडर कर रहे हो, डायरेक्शन को कंसिडर नहीं कर रहे हो। तो अगर किसी भी पर्टिकुलर वेक्टर से आपको सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना है तो आप क्या करोगे, अंडर रूट लगाओगे, ये हो जाएगा A one square plus A two square plus A three square. इसी तरीके से मॉड बी आप फाइंड आउट कर सकते हो, ये किसके बराबर हो जाएगा, under root of B one square, ये हो जाएगा प्लस का बी टू स्क्वायर, ये हो जाएगा प्लस का बी थ्री स्क्वायर। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर आप मैग्नीट्यूड को फाइंड आउट कर सकते हो, यानी मॉड ए और मॉड बी की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हो। इसी के साथ साथ एक आपसे और पूछता है कि यूनिट वेक्टर के बारे में बताइए। यूनिट वेक्टर क्या होता है मैं आपको बताती हूँ। कभी भी आपसे यूनिट वेक्टर की बात करें, ओके, सपोज कर लीजिए आपको यही ए वेक्टर दे दिया, ओके, यही आपको ए वेक्टर दे दिया, A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, आपको यहाँ पर ये वेक्टर गिवन है, आपको इसका यूनिट वेक्टर निकालना है तो इसको हम लोग कैप से रिप्रेजेंट करते हैं। और यूनिट वेक्टर का मतलब क्या है, यूनिट का मतलब क्या है, अगर हम मुझे यहाँ पर सपोज कर लीजिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है सिक्स, सिक्स क्या है, एक मैग्नीट्यूड है। अगर मैं इसे यूनिटी में चेंज करना चाहती हूँ तो मैं क्या करूंगी, उसी मैग्नीट्यूड से डिवाइड दे दूंगी तो आपको क्या मिल जाएगा, यूनिट मिल जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर अगर आप देखोगे, यहाँ पर क्या है, ये आपका वेक्टर क्वांटिटी है, यहाँ पर मैग्नीट्यूड डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों चीजें हैं। अगर यहाँ पर जितना मैग्नीट्यूड इसका है, जितना मैग्नीट्यूड इसका है, ये पूरे मैग्नीट्यूड को अगर मैं यहाँ पर इसके नीचे डिनोमिनेटर में डिवाइड दे दूं तो हमें क्या मिल जाएगा, यूनिट वेक्टर मिल जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर हम लोग लिखते हैं A vector upon divided by mod A. Okay, divided by mod A मैंने क्यों करा, क्योंकि मॉड ए हमें क्या दे रहा है, मॉड ए हमें दे रहा है मैग्नीट्यूड। ओके, मॉड ए हमें क्या दे रहा है, मैग्नीट्यूड दे रहा है। तो अगर आप इस वेक्टर से यूनिट वेक्टर को फाइंड आउट करना चाहते हो तो आप उस पर्टिकुलर वेक्टर में उसका जितना भी मैग्नीट्यूड होगा उससे डिवाइड दे देंगे तो वो यूनिट वेक्टर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि भाई यूनिट वेक्टर की वैल्यू बताओ, तो यूनिट वेक्टर आप आसानी से फाइंड कर सकते हो with the help of this formula. Okay, with the help of this formula आप किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर फाइंड आउट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूं बी का यूनिट वेक्टर क्या होगा, तो बी का यूनिट वेक्टर क्या होगा, जो इसका मैग्नीट्यूड है उससे आप डिवाइड कर दो और मैग्नीट्यूड आप किससे निकालोगे, इससे निकाल लोगे, तो ये हो जाएगा vector B upon mod B, ये इसका आपको यूनिट वेक्टर मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पर हमने एडिशन देख लिया, सब्सट्रैक्शन देख लिया, डॉट प्रोडक्ट देख लिया। इसी के साथ साथ क्रॉस प्रोडक्ट कैसे होता है, सपोज कर लीजिए आपको कोई दो वेक्टर दिए हुए हैं, vector A and vector B. आप ये दोनों वेक्टर का अगर क्रॉस प्रोडक्ट करना चाहते हो तो क्रॉस प्रोडक्ट हो जाएगा A vector cross B vector is equal to, okay, A vector cross B vector is equal to, ध्यान दीजिएगा, और यहां पर हो जाएगा I cap J cap K cap. Okay, इसके साथ साथ यहां पर हम लोग क्या रखते हैं, यहां पर अब जो वेक्टर ए आपने कंसीडर कर लिया है, सपोज कर लीजिए ये वेक्टर है A one I cap plus A two J cap plus A three K cap. Suppose कर लीजिए जो वेक्टर बी आपको गिवन है वो दिया हुआ है B one I cap plus B two J cap plus B three K cap. Okay, आपको यहाँ पर दो वेक्टर दिए हुए हैं, तो अगर आप इसको क्रॉस प्रोडक्ट इसका फाइंड आउट करोगे तो यहाँ पर रखोगे A one A two A three. Okay, इसका जो जितना भी आई आई डायरेक्शन में जो मैग्नीट्यूड था, जे डायरेक्शन में जो मैग्नीट्यूड था, के डायरेक्शन में जो मैग्नीट्यूड था वो पुट कर दिया, और यहाँ आ जाएगा B one B two B three. अब यहाँ पर आपको क्या फाइंड आउट करना है, यहाँ पर सिंपल डिटर्मिनेंट को फाइंड आउट अगर आप कर लोगे, डिटर्मिनेंट को कैसे फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पर आई कैप रखा, ओके, यहाँ पर आई कैप रखा और क्रॉस प्रोडक्ट कराया, ये वाली लाइन इससे इससे रिलेटेड जो लाइन्स है उसको कैंसिल आउट करिए, यहाँ पर इसका क्रॉस प्रोडक्ट करा दिए। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट कराओगे तो ये हो जाएगा A two B three minus A three B two. Okay, इसी तरीके से क्या हो जाएगा, माइनस का जे कैप हो जाएगा। अब डिटर्मिनेंट मैं आपको निकालना सिखा चुकी हूँ, पूरा चैप्टर हम लोग कवर कर चुके हैं लीनियर अलजेब्रा, तो वहां से आपको आता होगा ये, मैं डायरेक्टली यहाँ पर लिखे दे रही हूँ। ओके, इसी तरीके से के कैप जब आप लोगे तो के कैप आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा, और यहाँ पर इसके करस्पॉन्डिंग जो लाइंस है, इसके करस्पॉन्डिंग जो लाइंस है उसे आप कैंसिल आउट कर दोगे तो ये चार टर्म्स बचेंगे, इनका आपस में क्रॉस प्रोडक्ट करा लिए, ये हो जाएगा A one B two minus B one A two. Okay, तो इस तरीके से यहाँ पर आप इस क्रॉस प्रोडक्ट को फाइंड आउट कर सकते हो, और इसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला भी आप लिख सकते हो। यहाँ पर होता है A cross B is equal to mod A mod B sine theta, okay, mod A mod B sine theta. तो यहाँ पर आप इसको भी ध्यान रखिएगा और इससे भी आप क्रॉस प्रोडक्ट को फाइंड आउट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया, यूनिट वेक्टर के बारे में बताया, मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पर मैग्नीट्यूड को हम लोग लेंथ ऑफ द वेक्टर भी बोलते हैं। ओके, यहाँ पर ये जो आपने मैग्नीट्यूड को फाइंड आउट करा है ये बेसिकली आपने लेंथ को फाइंड आउट करा है। सपोज कर लीजिए सपोज कर लीजिए यहाँ पर आपको कोई एक वेक्टर दिया हुआ है कुछ इस तरीके से, कोई एक वेक्टर दिया हुआ है कुछ इस तरीके से, और ये इसकी डायरेक्शन है, ये इसकी डायरेक्शन है। तो जब आप इस वेक्टर का, इस वेक्टर का मॉड फाइंड आउट करते हो तो आप बेसिकली आपने क्या फाइंड आउट करा है, इसकी लेंथ को फाइंड आउट कर लिया है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक इस पर्टिकुलर वेक्टर की लेंथ कितनी होगी। तो ये जो लेंथ है ये आपको कौन बता रहा है, ये लेंथ की वैल्यू आपको बता रहा है ये पर्टिकुलर मॉड। ओके, ये पर्टिकुलर मॉड। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये जो मॉड ए की वैल्यू मिलेगी ये आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी हो जाएगी length, okay, length of the vector, okay, vector की लेंथ हो जाएगी। इसी वजह से कहते हैं कि ये क्या दे रहा है, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड दे रहा है, डायरेक्शन की बात नहीं कर रहा है। डायरेक्शन कौन बताएगा, आई जे के आपके डायरेक्शन को डिफाइन करेंगे। ओके, इसके साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर ऑपरेटर हम लोग यूज करते हैं जिसे हम लोग डेल ऑपरेटर भी बोलते हैं। ओके, जिसे हम लोग डेल ऑपरेटर भी बोलते हैं, और इसका जो नाम है वो भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है, vector differential operator. Okay, vector differential operator basically आपका वेक्टर से ही ओरिजिनेट हुआ है। ओके, यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट किससे करते हैं, सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ। इसको इस तरीके से डेल से रिप्रेजेंट करते हैं। ये एक ऑपरेटर है, ऑपरेशन परफॉर्म करता है। कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करता है, डिफ्रेंसिएशन का ऑपरेशन परफॉर्म करता है। अब जैसा कि आप जानते हो ये जो आपका वेक्टर है ये एक थ्री डी कॉन्सेप्ट है, तो यहाँ पर जो डिफ्रेंसिएशन परफॉर्म होगा वो कौन सा डिफ्रेंसिएशन होगा, पार्शियल डिफ्रेंसिएशन होगा। तो I cap do by do x plus ये हो जाएगा J cap do by do Y plus ये हो जाएगा K cap do by do Z. Okay, इसी को ही हम लोग बोलते हैं डेल ऑपरेटर। ये काफी इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है, ये कई सारे ऑपरेशन परफॉर्म करता है और इसकी ही हेल्प से हम लोग ग्रेडियंट को फाइंड आउट कर सकते हैं, हम लोग divergence को फाइंड आउट कर सकते हैं और curl को फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहली हेडिंग जो हमारी पड़ेगी, देखिए बेसिक मैंने आपको पूरा बता दिया, डॉट प्रोडक्ट कैसे होता है, क्रॉस प्रोडक्ट कैसे होता है, लेंथ ऑफ द वेक्टर यानी मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड आउट करते हैं, यूनिट वेक्टर हमारा क्या होता है। ओके, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अब मैं आपको लेके चलती हूँ जो हमारी फर्स्ट मेन हेडिंग है जो GATE में पूछी जाती है, वो हेडिंग है हमारी ग्रेडियंट। ओके, ग्रेडियंट, यहाँ पर हेडिंग डालेंगे हम लोग ग्रेडियंट। ओके, अगर हमें ग्रेडियंट को फाइंड आउट करना है तो ग्रेडियंट कैसे फाइंड आउट करेंगे, या कह सकते हैं ग्रेडियंट किसे बोलते हैं, सबसे पहले वो मैं आपसे डिस्कस करती हूँ। अगर किसी भी स्केलर टर्म का, ओके, कोई भी एक स्केलर क्वांटिटी है उसका मल्टीप्लाई अगर आप किसी डेल ऑपरेटर से कराते हो, यहाँ पर मैं लेट कर लेती हूँ, let phi, let phi x comma y comma z is a Scalar quantity. Okay, suppose कर लीजिए यहाँ पर phi x comma y comma z एक स्केलर क्वांटिटी है। अगर आपने इसी ऑपरेटर से, इसी डेल ऑपरेटर से किसी स्केलर क्वांटिटी का अगर मल्टीप्लाई कराया तो वो हमें क्या देने वाला है, वो हमें देगा ग्रेडियंट। ओके, वो हमें क्या देने वाला है, वो हमें देने वाला है ग्रेडियंट। बात समझ आ रही है? यहाँ पर हमने क्या करा, एक हमने डेल ऑपरेटर आपको बताया कि ये डेल ऑपरेटर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऑपरेशन परफॉर्म करता है। कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करता है, डिफरेंशिएशन का ऑपरेशन परफॉर्म करता है। फिर इसके बाद अगर किसी भी स्केलर क्वांटिटी का आपने इस ऑपरेटर से अगर मल्टीप्लाई करा दिया तो वो आपको क्या देगा, वो आपको ग्रेडियंट देगा। और इसी ग्रेडियंट को हम लोग नॉर्मल वेक्टर भी बोलते हैं। ओके, इसी ग्रेडियंट को हम लोग नॉर्मल वेक्टर भी बोलते हैं। और सपोज कर लेते हैं, सपोज कर लीजिए let phi x comma y comma z is a equation है। ओके, ये एक स्केलर इक्वेशन है, यहाँ पर मैं पूरी बात लिख देती हूँ। Is the, is the scalar, scalar equation of the surface. Okay, suppose कर लीजिए किसी सरफेस की इक्वेशन है जो कि आपकी स्केलर है। ओके, किसी सरफेस की इक्वेशन है जो कि आपकी स्केलर है, अगर आपने इसका मल्टीप्लाई डेल ऑपरेटर से कराया तो आपको क्या मिलने वाला है, ग्रेडियंट मिलने वाला है। ओके, तो यहाँ पर अगर आप इसका मल्टीप्लाई कराओगे तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर आपको मिल जाएगा del phi that will be equal to I cap doh phi by doh x, okay, plus J cap doh phi by doh y plus k cap doh phi by doh z. तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, फाई आ जाएगा। जब आप मल्टीप्लाई कराओगे तो ये आपको क्या मिल गया, ये आपको नॉर्मल वेक्टर मिल गया, या हम कह सकते हैं ये आपको मिल गया ग्रेडियंट। ओके, ग्रेडियंट जो है ये आपका किसकी बात करता है, ग्रेडियंट आपकी बात करता है मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज की। ओके, ग्रेडियंट किसकी बात करता है, ग्रेडियंट बात करता है maximum rate of, maximum rate of change. Okay, और ये मैंने जब आपको डिफरेंशिएशन पढ़ाया था तब मैंने आपको बताया था कि डिफरेंशिएशन बेसिकली किसकी बात करता है, चेंज की बात करता है, और ग्रेडियंट किसकी बात करेगा, मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज की बात करेगा। इसी के साथ साथ अगर आपको यहाँ पर यूनिट नॉर्मल वेक्टर निकालने की जरूरत पड़ जाए, ओके, नॉर्मल वेक्टर तो आपने फाइंड आउट कर लिया, ये जो डेल फाई आपका आया है ये क्या है आपका, ये आपका नॉर्मल वेक्टर है और कह सकते हैं ग्रेडियंट है। ओके, ये आपका नॉर्मल वेक्टर है या हम कह सकते हैं ग्रेडियंट है। अगर इसी का आपको यूनिट नॉर्मल वेक्टर को फाइंड आउट करना पड़े, यूनिट नॉर्मल वेक्टर, तो आप क्या करोगे, यूनिट नॉर्मल वेक्टर का मतलब क्या है, यहाँ पर आप फाइंड आउट करोगे डेल फाई अपॉन इसका जो मैग्नीट्यूड होगा, इसका जो मैग्नीट्यूड होगा उससे आप क्या करोगे, इसको डिवाइड कर दोगे। तो यहाँ पर ये जो वैल्यू आपको मिलेगी ये कौन सी वैल्यू होगी, ये यूनिट नॉर्मल वेक्टर की वैल्यू होने वाली है। तो यहाँ पर आपको ग्रेडियंट क्लियर हुआ होगा, ग्रेडियंट कैसे निकालते हैं। इसी के साथ साथ जो हमारी सेकेंड हेडिंग पड़ेगी, ये हमारी फर्स्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग है। ओके, काफी इंपॉर्टेंट है ये, इसे मत भूलिएगा। जो हमारी सेकेंड इंपॉर्टेंट हेडिंग बढ़ेगी वो हमारी होगी divergence. तो यहाँ पर देखिएगा जरा, divergence को कैसे फाइंड आउट करते हैं, divergence कैसे फाइंड आउट करेंगे मैं आपको समझाती हूँ इसके बारे में।
divergence जो होगा, देखिएगा, अगर किसी वेक्टर क्वांटिटी की, ओके, अगर किसी वेक्टर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट आप ले लो, किसी वेक्टर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट ले लो किसके साथ, इस पर्टिकुलर ऑपरेटर के साथ, तो वो आपको क्या देता है, वो आपको देता है divergence. तो यहाँ पर आप सपोज कर लीजिए, यहाँ पर लेट कर लेते हैं, let F is equal to, okay, vector quantity है तो यानी यहाँ पर क्या होगा, magnitude as well as direction दोनों होने वाली है। तो सपोज कर लीजिए ये हो गया X one, F one X comma Y comma Z I cap, नीचे लिखते हैं, इक्वेशन थोड़ी सी लेंदी होगी। यहाँ पर मैं लेट कर रही हूँ एक वेक्टर को, लेट कर लेते हैं, एफ एक वेक्टर है जिसकी वैल्यू है F one X comma Y comma Z I cap plus यहाँ पर क्या हो जाएगा F two X comma Y comma Z J cap plus F three X comma Y comma Z K cap. Okay, तो मैंने लेट कर लिया, let F F F is equal to F one I cap, F two J cap, F three J cap is a vector quantity, okay, is a vector quantity. Then divergence of, then divergence of vector F will be denoted as, okay, divergence of vector F will be denoted as, कैसे डिनोट करेंगे, यानी हमें क्या करना है, इस डेल का, इस डेल का किसके साथ डॉट प्रोडक्ट कराना है, एक वेक्टर क्वांटिटी एफ के साथ डॉट प्रोडक्ट कराना है। तो इसका डॉट प्रोडक्ट आप कराओगे कैसे, पहले डेल ऑपरेटर की वैल्यू को लिख लीजिए, ये हो जाएगा I doh by doh x, ये हो जाएगा प्लस का J cap, okay, I cap doh by doh x, ये हो जाएगा J cap doh by doh Y, ये हो जाएगा आपका K cap doh by doh Z, okay. उसके बाद आपका ये जो वेक्टर है इसको आप यहाँ पर लिख लीजिए, ये आपका है F one I cap, okay, ये आपका क्या है एफ टू जे कैप, और फिर आपका है F three J cap, okay, F three K cap, not J cap, F three K cap. तो जब आप इनका आपस में डॉट प्रोडक्ट लोगे तो ये डॉट प्रोडक्ट आपको कितना मिलने वाला है, आई का आई के साथ आप कराओगे मल्टीप्लीकेशन, जे का जे के साथ कराओगे, ओके, जे का जे के साथ कराओगे, इसी तरीके से के का मल्टीप्लीकेशन किसके साथ होगा, के के साथ होगा। तो यहाँ पर आपको जो फाइनल वैल्यू मिलेगी वो मिल जाएगी doh F upon doh x plus doh F two, okay, doh F one upon doh x, doh F two upon doh Y plus doh F three upon doh Z, okay. तो यहाँ पर ये जो वैल्यू आपको मिली है, ये वैल्यू आपको किसकी मिल गई, इस वैल्यू को हम लोग बोलते हैं divergence, ओके। आप देख सकते हो किसी भी डेल ऑपरेटर का अगर आपने किसी वेक्टर क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लीकेशन कराया, मल्टीप्लीकेशन कैसे, मतलब डॉट प्रोडक्ट कराया, ओके, डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट यहाँ दोनों चीजें अलग अलग होती हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा। अगर किसी वेक्टर क्वांटिटी से आपने डेल प्रोडक्ट के साथ डॉट प्रोडक्ट लिया है तो वो आपको क्या देने वाला है, वो आपको देने वाला है divergence, ओके। और डॉट प्रोडक्ट कराने के बाद जो आपको वैल्यू मिल रही है वो वैल्यू क्या है, वो वैल्यू आपकी एक स्केलर वैल्यू है।
यहाँ पर आप देख सकते हो ना आई है, ना जे है, ना के है, सारे ही डायरेक्शंस आपकी हट गई हैं। तो यहाँ पर जब आप डेल ऑपरेटर का किसी वेक्टर क्वांटिटी से डॉट प्रोडक्ट लेते हो तो आपको divergence मिलता है, और डॉट प्रोडक्ट लेने के बाद जो आपको क्वांटिटी मिल रही है वो क्या है, वो एक स्केलर क्वांटिटी है। यहाँ पर ये जो divergence है ये बेसिकली बात करता है आपसे रिगार्डिंग फ्लो। ओके, फ्लो के रिगार्डिंग ये बात करता है। कैसे बात करता है मैं आपको बताती हूँ। अगर आपके divergence की वैल्यू जीरो हो गई, ओके, सपोज कर लीजिए आपने किसी वेक्टर क्वांटिटी का डेल के साथ क्या कराया, डॉट प्रोडक्ट कराया और ये वैल्यू आपको जीरो मिल गई। तो यहाँ पर बेसिकली तीन कंडीशंस बनती हैं, तीन कंडीशन बनेंगी। वो तीनों कंडीशन आपकी कौन-कौन सी होंगी मैं आपको दिखा देती हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा एकदम। ये तीन कंडीशन आपकी होंगी, या तो जीरो हो जाएगी, ओके, या तो जीरो हो जाएगी, और अगर जीरो नहीं हुई, अगर जीरो नहीं हुई तो या तो ग्रेटर देन जीरो होगी या तो लेस देन जीरो होगी। तो यहाँ पर आपकी तीन कंडीशन बनेगी। First condition is zero, second condition is greater than zero and third condition is less than zero. Okay, यही कंडीशन बनेगी, या तो जीरो होगा या तो जीरो नहीं होगा। अब जीरो अगर नहीं है तो या तो ग्रेटर देन वैल्यू जीरो मिलेगी या तो वैल्यू आपकी लेस देन जीरो मिलेगी। अगर आपका जीरो आता है इसका मतलब क्या है, कोई भी फ्लो नहीं हो रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं divergence फ्री। ओके, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, divergence फ्री बोलते हैं। इसे हम लोग सोलेनॉइडल भी बोलते हैं और इसे हम लोग इनकम्प्रेसिबल फ्लो भी बोलते हैं, क्योंकि आपको मैंने बताया कि आपका जो divergence है इसका रिलेशन किसके साथ है, फ्लो के साथ है। अब अगर divergence ही जीरो हो गया इसका मतलब फ्लो नहीं हो रहा है, फ्लो नहीं हो रहा है तो इसे हम लोग बोलेंगे divergence फ्री फ्लो। ओके, या तो divergence फ्री फ्लो बोल देंगे या कई बार आपको सोलेनॉइडल दिख जाएगा। ओके, सोलेनॉइडल फ्लो भी बोलते हैं, या हम लोग इसको बोल सकते हैं, या इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, एक सेकेंड, सोलेनॉइडल फ्लो भी बोलते हैं, divergence फ्री भी बोलते हैं, और इसको हम लोग इनकम्प्रेसिबल फ्लो भी बोलते हैं। Okay, incompressible, incompressible flow. Okay, तो ये कुछ नाम आप याद रखिएगा, divergence फ्री, सोलेनॉइडल और इनकम्प्रेसिबल फ्लो। इसके बाद अगर आपके divergence की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आती है तो उस पर्टिकुलर केस में देखिए यहाँ पर बेसिकली दो केस हैं, divergence जीरो है तो इनकम्प्रेसिबल फ्लो, सोलेनॉइडल फ्लो। अगर divergence जीरो नहीं है तो हम लोग बोलते हैं कंप्रेसिबल फ्लो, और वो आपका जो फ्लो होगा वो divergence फ्री भी नहीं होने वाला। ओके, तो यहाँ पर अगर आपका divergence जीरो नहीं है तो आपका कंप्रेसिबल फ्लो होगा। फिर उसमें भी दो कंडीशन बनती है, अगर ग्रेटर देन जीरो हुआ तो उस तरीके के फ्लो को हम लोग बोलते हैं, उस तरीके का जो फ्लो होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, basically out away from the point होगा। Okay, out away from the point. आप अगर फ्लो देखोगे तो जब ये बाहर आ रहा है तो कुछ इस तरीके से ये फ्लो बाहर आ रहा है, तो इसे हम लोग बोलते हैं out away from the point, okay, out away from the point. तो आपका ये, ये फ्लो हो गया। अब यहाँ पर अगर आपके divergence की वैल्यू लेस देन जीरो हो गई तो उस पर्टिकुलर केस में जो आपका फ्लो होगा वो कुछ इस तरीके से होने वाला है। ओके, फ्लो जो आपका होगा वो कुछ इस तरीके से होगा। इसे हम लोग बोलते हैं टूवर्ड्स द पॉइंट। ओके, इसे हम लोग क्या बोलेंगे, टूवर्ड्स द पॉइंट। अगर यहाँ पर आप एक पॉइंट कंसिडर कर रहे हो तो ये जो फ्लो है ये क्या हो रहा है, out away from the point है। और अगर आप यहाँ पर एक पॉइंट को कंसिडर कर रहे हो, दोनों ही पॉइंट को मैं अलग कलर से बना देती हूँ, एक पॉइंट हमने यहाँ कंसिडर करा, एक पॉइंट हमने यहाँ कंसिडर करा, तो इसे हम लोग बोलते हैं towards the point, towards the point. Okay, तो कई बार आपको वेक्टर दे देता है और उसके बाद आपसे पूछता है कि भाई ये सोलेनॉइडल है कि नहीं है, रोटेशनल इरोटेशनल है कि नहीं है, तो ये सारी चीजों से आप बता सकते हो। तो आप देख सकते हो कि डेल ऑपरेटर कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसने आपको क्या-क्या चीजें दी, उसने आपको ग्रेडियंट दिया, आपके, आपको ग्रेडियंट के बारे में बताया, फिर उसने आपको divergence दिया। अब यही डेल ऑपरेटर आपको क्या देगा, यही डेल ऑपरेटर आपको देगा curl. ओके, तो नेक्स्ट जो हमारी इंपॉर्टेंट हेडिंग होगी वो होगी आपकी curl. curl क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। curl का मतलब होता है, सपोज कर लीजिए, let us consider, let us consider a vector, okay, let us consider a vector F is equal to F one x comma y comma z. ये x comma y comma z आपको शो क्या कर रहा है कि यहाँ पर जो आपका फंक्शन होगा वो in terms of x y z होने वाला है। ओके, ये क्या हो गया, आई कैप हो गया, ये हो गया plus F two x comma y comma z, ये हो गया जे कैप प्लस ये हो गया F three x comma y comma z k cap. Okay, तो यहाँ पर मैंने क्या करा है, कंसिडर कर लिया है एक वेक्टर को F one I cap, F two J cap, F three K cap, then the, then the curl, okay, curl of a vector F is denoted as, is denoted as, okay, curl of, curl of F, okay, curl of F से इसको डिनोट करेंगे। ये बेसिकली है क्या, जो लिख दिया है मैंने वो तो आपको समझ आ गया होगा कि मैंने एक वेक्टर को कंसिडर करा है। देखिए, अगर डेल ऑपरेटर के साथ किसी एक स्केलर क्वांटिटी का आप मल्टीप्लाई कराते हो तो आपको क्या मिलता है, आपको ग्रेडियंट मिलता है या कह सकते हैं नॉर्मल वेक्टर मिलता है। अगर किसी एक वेक्टर को आप डेल के साथ डॉट प्रोडक्ट कराते हो तो आपको क्या मिलता है, आपको divergence मिलता है। इसी तरीके से अगर किसी वेक्टर का आप डेल ऑपरेटर के साथ क्रॉस प्रोडक्ट कराते हो, बात समझिएगा, वहां पर डॉट प्रोडक्ट करा रहे थे, यहाँ पर क्या करा रहे हैं, क्रॉस प्रोडक्ट करा रहे हैं। तो किसी वेक्टर का अगर आप डेल ऑपरेटर के साथ क्रॉस प्रोडक्ट कराते हो तो हमें क्या मिलता है, तो हमें मिलता है curl. ओके, तो यहाँ पर जरा ध्यान से देखिएगा, अगर आपको यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट कराना है तो आप क्रॉस प्रोडक्ट कैसे कराओगे? क्रॉस प्रोडक्ट आपको कराना पड़ेगा डेल क्रॉस एफ की हेल्प से। ओके, ये आपका क्या हो गया, ये आपका डेल ऑपरेटर हो गया। उसका क्रॉस प्रोडक्ट आप किसके साथ ले रहे हो, जो आपने यहाँ पर वेक्टर को कंसिडर करा है, वेक्टर एफ। ओके, तो डेल आपका है क्या, डेल आपका है I cap dow by dow x plus J cap dow by dow y plus K cap dow by dow Z. Okay, ये आपका क्या हो गया, ये आपका डेल ऑपरेटर हो गया। इसका मल्टीप्लीकेशन आप किसके साथ कराने जा रहे हो, इसका मल्टीप्लीकेशन यानी इसका क्रॉस प्रोडक्ट आप कराने जा रहे हो। ये जो आपके पास यहाँ पर वेक्टर है F one I cap plus F two J cap plus F three K cap. Okay, तो यहाँ पर आपको क्रॉस प्रोडक्ट समझ आ गया होगा। अभी हम लोगों ने कुछ देर पहले क्रॉस प्रोडक्ट देखा था कि अगर हमें क्रॉस प्रोडक्ट कराने की जरूरत पड़ती है तो यहाँ पर आपके पास ये दो वेक्टर हो गए, इनका क्रॉस प्रोडक्ट हम लोग इस तरीके से करा सकते हैं, डिटर्मिनेंट को लेके सारी वैल्यूज को फाइंड आउट कर सकते हैं। जहां पर आई पुट करा, जे पुट करा, के पुट करा, उसके बाद A one, A two, A three क्या थे, जो फर्स्ट वेक्टर था उसका आई का मैग्नीट्यूड, जे का मैग्नीट्यूड और के का मैग्नीट्यूड। जो सेकेंड हमारा वेक्टर था उसका आई का मैग्नीट्यूड, जे का मैग्नीट्यूड एंड के का मैग्नीट्यूड। सेम एज हम लोग यहाँ पर भी करने वाले हैं। अगर मुझे यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट को फाइंड करना है तो डेल क्रॉस एफ की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, डेल क्रॉस एफ की आपकी वैल्यू हो जाएगी, जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपने क्या करा, जो काम आपने वहां पर करा है एग्जैक्टली सेम यहाँ पर भी करेंगे। ये हो गया आई कैप, ये हो गया जे कैप, ये हो गया के कैप। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये आपका ए वेक्टर का काम कर रहा है, ये आपका बी वेक्टर का काम कर रहा है। तो आई का मैग्नीट्यूड यहाँ पर देखेंगे dow by dow x, J का magnitude dow by dow y और के का magnitude dow by dow z. तो यहाँ पर हम लोग रखेंगे डो बाई डो एक्स, यहाँ पर रखेंगे डो बाई डो वाई और यहाँ पर रखेंगे dow by dow z. Okay, इसका क्रॉस प्रोडक्ट आप किसके साथ करा रहे हो, इसका क्रॉस प्रोडक्ट आप करा रहे हो F one, F two, F three के साथ। तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा एफ वन, यहाँ पर आपका आ जाएगा एफ टू, यहाँ पर आपका आ जाएगा एफ थ्री। ये हमारा आई का, अ, यहाँ पर, अ, वैल्यू हो गई, ये, अ, जे की वैल्यू हो गई, ये आपकी के की वैल्यू हो गई। ओके, आई का मैग्नीट्यूड, जे का मैग्नीट्यूड एंड के का मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पर जब आप इसको फाइंड आउट करोगे तो ये आपको क्या देने वाला है, ये आपको बेसिकली curl ऑफ एफ मिलेगा। इसको करेंगे कैसे, सेम Procedure को अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, आई को कंसिडर करेंगे, तो आई के करस्पॉन्डिंग जो लाइंस है उसको कैंसिल आउट करेंगे, इसका क्रॉस प्रोडक्ट करा लेंगे। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं लिखूं इसका क्रॉस प्रोडक्ट तो ये हो जाएगा आई कैप, ब्रैकेट में हमारे पास क्या बचेगा, ब्रैकेट में हमारे पास बचेगा dow by dow y F three minus dow by dow z F two. Okay, तो पार्शियल डेरिवेटिव आप यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हो। माइनस साइन लगाएंगे, ये हो जाएगा आपका जे कैप। इसके बाद इसके करस्पॉन्डिंग जो लाइंस हैं ये हो गई, ये हो गई, दोनों को कैंसिल आउट करिए, ये टर्म बचा, ये टर्म बचा, ये टर्म बचा और ये वाला टर्म बच गया। तो क्रॉस प्रोडक्ट करा लीजिए, तो ये हो जाएगा dow by dow x F three minus do by do z F one. Okay, इसी के साथ साथ आप क्या करोगे, इसी के साथ साथ आप के कैप को भी कंसिडर कर लोगे। जब आप के कैप को लोगे तो इसके करस्पॉन्डिंग ये पूरी लाइन कैंसिल आउट हो जाएगी, तो यहाँ पर हमें बच जाएगा do by do x F two minus do by do y F one. Okay, तो यहाँ पर जब आप इसको कैलकुलेट कर लोगे तो आपको curl मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर इसमें क्लैरिटी मिली होगी कि किस तरीके से हम लोग divergence फाइंड आउट करते हैं, किस तरीके से curl को फाइंड आउट करते हैं, किस तरीके से ग्रेडियंट को फाइंड आउट करते हैं। इसके बाद कुछ और पॉइंट्स को यहाँ पर कंसिडर करिएगा, वो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। जिस तरीके से ग्रेडियंट या नॉर्मल वेक्टर आपको क्या दे रहा है, मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज की बात कर रहा है। Okay, maximum rate of change की बात कर रहा है। जिस तरीके से divergence आपकी किसकी बात कर रहा है, फ्लो की बात कर रहा है। इसी तरीके से curl किसकी बात करेगा, मतलब curl बेसिकली रिलेटेड है कर्ली से। ओके, तो curl बात करता है रोटेशन की, तो curl किसकी बात कर रहा है, curl बात करेगा रोटेशन की, रोटेशन के अबाउट बात करता है curl. तो अगर आपके curl की वैल्यू यहाँ पर जीरो हो गई, सपोज कर लीजिए कोई वेक्टर आपने कंसिडर करा, उसका आपने क्या करा, क्रॉस प्रोडक्ट को फाइंड आउट करा, क्रॉस प्रोडक्ट बेसिकली आपको curl देगा। अगर ये जीरो आ गया it means there is no rotation, और जिसमें रोटेशन नहीं होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, इररोटेशनल। जिसमें रोटेशन नहीं वो हमारा क्या कहलाएगा, वो हमारा कहलाएगा इररोटेशनल। ओके, इसको इररोटेशनल भी बोलते हैं। एक नाम और याद रखिएगा, इसे हम लोग बोलते हैं कंजर्वेटिव। ओके, इसे हम लोग इररोटेशनल के साथ साथ कंजर्वेटिव के नाम से भी ध्यान रखेंगे। कई बार कंजर्वेटिव टर्म आपका ऑप्शंस में दिया होता है तो कंफ्यूज मत होइएगा। वहां पर आपको क्या दे सकता है, divergence फ्री की जगह, इनकम्प्रेसिबल की जगह सोलेनोइडल दे सकता है। इसी तरीके से यहाँ पर इररोटेशनल की जगह आपको कंजर्वेटिव भी दे सकता है। ओके, तो यहाँ पर आपको ये क्लियर हुआ होगा। और अगर आपका ये जीरो नहीं है, does not equal to zero आया, इट मीन्स क्या होगा, रोटेशन होगा। तो इसे हम लोग बोलते हैं रोटेशनल। जिसमें रोटेशन है वो रोटेशनल है, जिसमें रोटेशन नहीं है वो इररोटेशनल है। ओके, तो यहाँ पर आई होप आपको ये सारी चीजें क्लियर हुई होंगी। आई थिंक आज के वीडियो में मुझे इतना ही रखना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो में वापस से ऐसे कंटिन्यू करूंगी। ये टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ है, जहां पर जैसा मैं यहाँ पर छोड़ के जा रही हूँ एग्जैक्टली यहीं से नेक्स्ट वीडियो में मिलने वाला है। यहाँ पर मैं इसको इस वजह से रोक रही हूँ क्योंकि आपका तीन जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, ग्रेडियंट हो गया, divergence हो गया, curl हो गया, इसे सबसे पहले आप दोबारा वीडियो को रिपीट करके देख लो। यहीं से वापस से कंटिन्यू करेंगे और कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मुझे इसमें ऐड कराने हैं वो ऐड कराएंगे। डायरेक्शनल डेरिवेटिव को समझेंगे, पोजीशन वेक्टर को समझेंगे और एक दो क्वेश्चन भी करने वाले हैं। So thank you so much, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। इसमें कहीं पर कोई भी प्रॉब्लम लगी हो तो आप मेरे से क्लियर कर सकते हो। Thank you.